देखो यार, थोड़ा डिटेल में बात करूंगा कि जिस हिसाब से हमने गोल्स खाए हैं, अनफॉर्चुनेट गोल्स, ये वो भाई it's part of the game, मैं बात नहीं करने वाला। कमियां पता है हमारी टीम में, कमियां क्या है, हम फिनिश नहीं कर पा रहे, चांस मतलब फिनिश नहीं कर पा रहे, हग रहे हैं, एक क्लिनिकल नहीं है, पोल बजा रहे, जो भी कमियां सबको पता है। मुझे मुझे थोड़ी डीप में, थोड़ी डिटेल में बात करनी है। बात ऐसी है भाई, स्टार्ट होगी ये वीडियो विनीशियस जूनियर से। विनीशियस जूनियर, देखो देखो देखो, अपना मेन प्लेयर, अपना फ्रेंचाइज प्लेयर, समझना इस बात को समझना, अपना मेन प्लेयर, अपना franchise player. I will always defend Vinicius Junior, हमेशा आपने देखा होगा, I will always defend Vinicius Junior, क्योंकि आपको पता है, मुझे पता है, जो फुटबॉल को देखता है, अच्छे से देखता है और समझता है, भाई क्वालिटी प्लेयर है, भाई पोटेंशियल है, भाई आग लगाएगा फ्यूचर में भी, करेगा, बहुत कुछ करेगा। बट कल के मैच में versus Atletico Madrid knockout match, जहां इसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी अपने मेन प्लेयर, अपने फ्रेंचाइज प्लेयर की, he was shit, he was shit. आप काफी लोग थोड़ा कमेंट सेक्शन में आके भाई इतना भी गंदा नहीं था यार, इतना भी गंदा नहीं था, करा उसने काम वाम किया, रॉड्रिगो को गोल बॉल निकाली, सब कुछ कर। भाई विनीशियस सुनो, विनीशियस भाई हम अपना लेवल नीचे क्यों आने देते हैं? अरे Real Madrid को देखा है ना भाई, हम देखो, सम, समझो समझो, विनीशियस का लेवल ये है, विनीशियस का लेवल ये है, कल वो यहां था, he was shit, यहां भी होगा he was shit, यहां भी होगा he was shit, यहां भी होगा he was shit, यहां भी होगा, इतना भी नीचे होगा he was shit. भाई भाई अपना मेन प्लेयर, अपना फ्रेंचाइज प्लेयर, सुनो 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 सुनो, कल के मैच में बहुत ज्यादा बॉल लूज कर रहा था, बहुत ज्यादा फोकस हिला हुआ था, सबको दिख रहा था, साफ दिख रहा था, फुल्ली फोकस्ड नहीं था। कल के मैच में हर एक Real Madrid प्लेयर को, हर Real Madrid को, हमको सबको जरूरत थी विनीशियस जूनियर की, बट वो फुल्ली फोकस्ड नहीं था। It now it's a high time, it's a high time, समझो, it's a high time. बाकी कुछ वो इंप्रूवमेंट करे ना करे, मोर देन एनीथिंग जो उस, जिसको, जिस पर उसको काम करना, he needs to fix his mental game, समझना, he needs to fix his mental game. भाई बहुत आराम से इस बंदे को प्रोवोक किया जा सकता है, अपने मेन प्लेयर को, अपने अपने फ्रेंचाइज प्लेयर को। भाई मतलब अगर किसी टीम को बड़ा मैच हो, कभी यूसीएल फाइनल हो या फिर कुछ भी हो, कल के कल का बड़ा match versus Atletico Madrid knockout match, जो भी, अगर किसी टीम को यह पता है विनीशियस जूनियर के दिमाग में कैसे घुसना है, इसको कंप्लीटली आउट कैसे करना है गेम से, कंप्लीटली क्या मतलब इसको अपने लेवल पे नहीं खेलने देना, अगर किसी टीम को यह पता है तो भाई ये गायब है, then he is gone, then he is gone. देखो यार, देखो, इफ इफ अगर सही मायने में, ये तो हम फैंस बोलते हैं, अगर सही मायने में अगर आपको चेहरा बनना है, if you want to be the face of the biggest club, biggest franchise club in the world, अगर आपको सही मायने में फेस बनना है, आपको फोकस, भाई हमने रोनाल्डो को देखा, ये चीजें उसके साथ भी हुई हैं, भाई रोनाल्डो के साथ भी ये चीजें हुई हैं, हर बहुत प्लेयर्स के साथ ये चीजें हुई हैं। पता है डिफरेंस क्या था? पता है डिफरेंस, पता है, पता है डिफरेंस क्या था बिटवीन रोनाल्डो एंड विनीशियस? चाहे रोनाल्डो विनीशियस की जब एज में भी था, भाई मैंने रोनाल्डो के इतने बड़े करियर में, इतने बड़े करियर में मैंने रोनाल्डो को ना कभी अपना फोकस लूज करते हुए नहीं देखा पूरे मैच के लिए। हाँ, कुछ पार्ट, कुछ फेज, कुछ फेज में कहीं गुस्सा, कुछ वो हो गया होगा, पूरे गेम भाई मैंने रोनाल्डो को फोकस लूज, भाई आप हिला दोगे क्या उसको यहाँ से? विनीशियस बहुत जल्दी हिल सकता है, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी हिल सकता है भाई। और मैं सच बता रहा हूँ भाई, जितना प्रोवोक रोनाल्डो को किया जाता था मैं खुश होता था, जितना प्रोवोक रोनाल्डो को किया जाता था मैं खुश होता था भाई। अब मजा आएगा as a fan, as a Real Madrid, अब मजा आएगा भाई, तुमने प्रोवोक कर दिया, अब ये बंदा मुंह पर चढ़ के तुम्हें गोल मारेगा। ये होता है फेस, ये होता है फ्रेंचाइज प्लेयर, ये होता है बड़ा प्लेयर। बड़ा प्लेयर बनना भाई विनीशियस भाई, तू फिनिशिंग पे काम करे ना करे, तो अपने आ, कुछ भी आगे कुछ इंप्रूवमेंट करे ना करे, सबसे पहले जो चीज़ फिक्स करनी है that is you need to fix your mental game, you need to, आप भाई बड़ा प्लेयर भाई, भाई यहीं से, यहीं से होगा, ठीक है। ये तो हो गया भाई, कल के मैच में बहुत ज़्यादा वो हो गया, सब थोड़ा होंगे भाई, मूड वूड खराब होगा। बात करते हैं, थोड़ा मूड सही करते हैं। Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham start कैसे करें? स्टार्ट करते हैं भाई। देखो यार, I don't have any words, नहीं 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 है, नहीं है, बिल्कुल नहीं है भाई। कल knockout match, Atletico Madrid, derby, इतने बड़े मैच में भाई देखो 20 साल, सुनो सुनो सुनो, I don't have भाई, मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है इस बंदे के लिए, मैं ऑलरेडी बोल चुका हूं, one of the most complete midfielders, रुको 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 रुको, one of the most complete midfielders at the age of 20, मैंने शायद, मैं भी पहली बार देख रहा हूं, one of the most complete player, one of the most complete player with solid character, with solid personality, mentality, magical, magical in tight spaces भाई साहब, मतलब इतना, इतना टेक्निकल गिफ्टेड, इतना physical superiority, with vision, with intelligence भाई, with proper IQ, with proper football, एक भाई brain, at just 20 years old भाई, he gave everything, Jude Bellingham gave everything. I don't know, मुझे नहीं पता, I don't know how he does it, कैसे ये बंदा करता है, इसको फर्क नहीं पड़ता। 20 साल का लड़का, बड़े नॉकआउट मैच वर्सेस एटलेटिको, इतना बड़ा स्टेज उनके होम पर भाई, इसको फर्क नहीं पड़ता कितने भी बंदे, कितने भी प्लेयर्स, ओपोनेंट प्लेयर्स इसको घेर के खड़े हैं, इसको फर्क नहीं पड़ता भाई कितनी भी प्लेयर्स इसको घेर के खड़े हैं, इसको फर्क नहीं पड़ता भाई कितनी भी कम स्पेस हो, टाइट स्पेस हो भाई। हर बार कल के मैच में, और इसको बहुत बार देखा भाई, हर बार ये बॉल बाहर निकलता है बॉल के साथ, with his, with the ball at his feet, at his feet हर बार भाई, magical, magical in tight spaces, magical in tight spaces. देखो यार, अभी अभी ना फिर से, फिर से जूड बेलिंगम को ना ट्रोल किया जा रहा है ये बोल के, आफ्टर कल के ये अपने मैच, कल के आज के मैच के बाद, सर्टेन फैन बेस, आपको पता है कौन सा फैन बेस, कौन से, मतलब आपको पता है, 5-6 गेम्स हो गए जूड बेलिंगम ने एक भी गोल स्कोर नहीं किया है भाई। कितना शिट बंदा है, कितना क्या कर रहा है भाई, क्या मतलब हग रहा है भाई। ओके भाई, स्कोरिंग गोल मतलब एक गोल निकालना एज अ मिडफील्डर भाई, ये इसकी एक क्वालिटी है, जूड बेलिंगम की क्वालिटी जो आपको नहीं दिख रही होगी।
जूड बेलिंगम की एक बहुत ही छोटी क्वालिटी है, गोल निकालना एज अ मिडफील्डर एक इसकी बहुत ही छोटी क्वालिटी है, इसका सेकेंडरी का सेकेंडरी काम है, इसका जो प्राइमरी काम है, कल का मैच उठा के देखना, कल का मैच उठा के देखना, बड़े स्टेज में क्या होता है, बड़ा प्लेयर ये आपको दिखाएगा। कल के मैच में ही वॉज भाई पूरे जो बंदा ये पिच पे कर रहा था, जो पिच पे ये बंदा करता है, इज जस्ट क्रेजी। ये तो बहुत छोटी एक गोल स्कोरिंग, ये जो आप एबिलिटी बता रहे हो, इसका छोटी सेकेंडरी काम है भाई, प्राइमरी काम इस बंदे का ये है। अच्छा साथ में ये भी एक चल रहा था भाई कि भाई भाई he was let down by his teammates, he was he Jude Bellingham he is too good for this team. अरे ना भाई सुनो ना ना का Real Madrid ऊपर लेके जा रहे हो क्या? सुनो सुनो, एक्सेप्शनल प्लेयर, सेंसेशनल प्लेयर पता है, जनरेशनल प्लेयर पता है भाई, बट ये चीज बहुत गलत है कि भाई he was too good by for this team. मैंने ये बहुत पहले रील में रील में ही बोला था, शॉर्ट भी बनाई थी आपके सामने, शायद मैं एक बार एक आध बार बोल चुका हूं। Real Madrid का प्लेयर कैसा होना चाहिए, एक जूड बेलिंगम परफेक्ट एग्जांपल है। जूड बेलिंगम नेक्स्ट जनरेशन के नेक्स्ट जनरेशन के हिसाब से एक परफेक्ट एग्जांपल है। Real Madrid का प्लेयर कैसा होना चाहिए, जूड बेलिंगम जैसा होना चाहिए। कल के मैच में दिखा दिया, बड़े मैच में बड़े स्टेज पे क्या होता है, क्या परफॉर्मेंस होती है भाई, सब कुछ कर रही, गेव एवरीथिंग, अटैक कर रहा है, डिफेंस कर रहा है, गोल्स मतलब क्रिएट कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, टैकल्स मार रहा है, सबसे ज्यादा डुअल्स जीत रहा है, सब कुछ कर रहा है। He was too good for this team नहीं, एक Real Madrid का प्लेयर कैसा होना चाहिए, जूड बेलिंगम, जूड बेलिंगम जैसा होना चाहिए। अब आ जाते हैं भाई थोड़ा सा ये ब्लेम गेम पर, कुछ लोग विनिशियस को, कुछ लोग कार्लो Ancelotti को, ब्लेम गेम चल रहा है, blame game blame game. Tchouameni को कार्लो Ancelotti ने स्टार्ट नहीं करवाया इसलिए हम हार गई। एक स्टार्ट आपको भी पता होगा, मुझे भी पता, सबको पता ही हर एक Real Madrid फैन को। चुआमेनी ने जब जब स्टार्ट नहीं किया तब तब Real Madrid गेम हार गई है। सिर्फ दो मैचेस हारी है, दोनों मैचेस में चुआमेनी ने स्टार्ट नहीं किया था। भाई फिर से ये बोला जा रहा है चुआमेनी को स्टार्ट नहीं करवाया, समझना भाई पूरा गेम देखने के बाद एक अलग होती है भाई। सुनो सुनो, हम तो वही बात कर रहे हैं जो भीड़ में हर कोई बोल रहा है वही आके बोल देते हैं भाई। जो चुआमेनी की क्या जरूरत पड़ी थी कल, तो कुछ तो गड़बड़ थी। सुनना अभी मैं क्या बात करने वाला हूं भाई। चुआमेनी चुआमेनी कामाविंगा ने पता भी चलने दिया, चुआमेनी की कोई कमी भी खलने दी। फर्स्ट हाफ में Atletico Madrid ने ऐसा कुछ खोला नहीं था हमारे डिफेंस को, सिर्फ एक गोल आया, वो भी रूडिगर का लग के, रूडिगर का लग के उनके पैरों पे बॉल गिर गई, गोल हो गया। उसमें चुआमेनी होता भी तो क्या कर लेता भाई। कामाविंगा वाज टू गुड, काफी सॉलिड था। फर्स्ट हाफ में वन वन सब कुछ सब कुछ बढ़िया चल रहा, सब कुछ बढ़िया। हम ज्यादा बेटर थे, हम बेटर थे, हम पोल बजा रहे हैं, हम हग रहे हैं, हम चांसेस हग रहे हैं, क्लिनिकल नहीं है, जो भी है। ब्लेम डाला जा रहा है कार्लो Ancelotti पे भाई कि उसको रेस्ट दे दिया। भाई रेस्ट अगर देना ही होता, ये क्यों, ये मैं एक जस्ट एक कल के मैच के बाद ही मैं इस चीज पे आया हूं कंक्लूजन पे। रेस्ट देना ही होता तो वालवर्दे और बेलिंगम को देता भाई, उनको ज्यादा रेस्ट की जरूरत थी। मैं बोल रहा हूं कुछ तो गड़बड़ थी जब चुआमेनी बेंच से आया, कुछ तो गड़बड़ थी भाई कि चुआमेनी को क्यों बेंच पर रखा। फोर वन हम जीत के आ रहे हैं, विनिंग टीम बारसा को हरा के आ रहे हैं, फाइनल में हरा के आ रहे हैं।
tchouameni को बेंच पे क्यों किया भाई? क्योंकि tchouameni जब आया ना बेंच से, कुछ तो लगा मुझे भाई, या तो बहुत ज्यादा थका हुआ था या तो कुछ तो माइनर इंजरी थी भाई। कोई इंटेंसिटी नहीं, कोई इंटेंसिटी कुछ भाई दिखी नहीं, इंटेंसिटी ना टैकल्स में, ना फिजिकलिटी में, ना दिखा ही नहीं कि भाई एक ये नॉकआउट मैच और tchouameni इतना बड़ा प्लेयर भाई, एक प्रॉपर सीडीएम मतलब लग ही नहीं रहा था, कुछ तो गड़बड़ थी। अब यहां देखो, अब यहां देखो, two two draw, Vinicius ball lose करता है और हर कोई ना अब यहां पे ग्रीजमैन को देखता है, हर कोई ग्रीजमैन, स्पेशली tchouameni जिसका मेन रोल था टू स्टॉप हिम, मतलब एटलीस्ट ब्लॉक करता, एटलीस्ट लेन ब्लॉक करता। विनीशियस से एक्सपेक्ट कर रहा है हर कोई, स्पेशली tchouameni, भाई कर क्या रहा था तू यहाँ पे? विनीशियस से एक्सपेक्ट कर रहा है भाई विनीशियस तेरी गलती, तूने हगा, अब तू ही बॉल लाके दे। भाई tchouameni तू कर क्या रहा था? मतलब मुझे तो ये चीज समझ ही नहीं आई, कंप्लीटली लॉस्ट। जब से वो बेंच से आया नो इंटेंसिटी, कुछ नहीं दिख रहा था, ना इंटेंसिटी ना अवेयरनेस ना फिजिकलिटी भी डाउन दिख रही थी, कुछ तो गड़बड़ थी भाई। या तो वो बहुत ही ज्यादा थका हुआ था, क्या था, आई हैव नो आइडिया। हम यहां से गेम हारे, ये मेरे वर्ड्स नहीं है, हम इस गोल से गेम हारे, ये मेरी वर्ड्स नहीं है, ये गोल ये कार्लो Ancelotti के वर्ड्स हैं। tchouameni बहुत मतलब आई हैव नो क्या कर रहा था tchouameni, आई हैव नो आइडिया भाई। थका हो सकता है, बहुत चीजें हो सकती है, क्योंकि Real Madrid ना भाई, ये भी एक, एक रीजन है, हम डिसएडवांटेज में थे। tchouameni शायद थका हो सकता है, हम डिसएडवांटेज में थे। Real Madrid ट्रेवल करती है सऊदी, सऊदी के बाद Atletico Madrid को हराती है पांच तीन on extra time, extra time पर हराते हैं, फिर बारसा के साथ फाइनल। भाई इंटेंसिटी पता कितनी लगती है इन मैचेस में, कितनी ज्यादा। बारसा को हराते हैं हम फोर वन और फिर हम वापस मैड्रिड जाते हैं और सिर्फ दो ट्रेनिंग सेशन होते हैं, हम फिर they are back on the pitch, they are back on the pitch. और यहीं पे दूसरी तरफ जहां पे एडवांटेज था Atletico Madrid को, आठ दिन का रेस्ट था उनके पास, आठ दिन का। ब्लेम गेम, ब्लेम गेम, क्या भाई वो कल के मैच में दिख रहा था tchouameni में कुछ तो मुझे लग रहा था भाई, वो नहीं था, वो था ही नहीं गेम के अंदर। That's all for this video भाई, that's all for this video. अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर देना कल के मैच से रिलेटेड वर्सेस Atletico Madrid. जब ये, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, जब मैं रिसर्च कर रहा था फॉर दिस वीडियो, ये भी बहुत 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 ज्यादा देखने को मिल रहा था कि भाई अच्छा हुआ Real Madrid हार गई, मतलब मैड्रिड फैंस की तरफ से अच्छा हुआ Real Madrid हार गई। ये, ये आपके लिए क्वेश्चन है, आप बताना क्या ये अच्छा हुआ हम सीडीआर से बाहर हो गए। इस चीज को ध्यान में रखते हुए हमारी बहुत थिन स्क्वाड थी, अब हम ला लीगा पे फोकस कर सकते हैं, हम यूसीएल पर फोकस कर सकते हैं, हमारी स्क्वाड बहुत थिन थी। अगर आप इस थिन स्क्वाड के साथ अगर आप ट्रेबल का सोच रहे थे विद दिस थिन स्क्वाड, कोई डेप्थ नहीं है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना क्या, मतलब ऑब्वियसली मैड्रिड को तो हर चीज के लिए जाना चाहिए, बट क्या ये अच्छा हुआ है गलत हुआ है, सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ। कमेंट सेक्शन पे थॉट जरूर देना सो that हम इतनी थिन स्क्वाड के साथ विदाउट नंबर नाइन हम फोकस कर सकते हैं ला लीगा, यूसीएल, सब कुछ जो भी है। That's all for this video, I will see you very soon, thank you.